हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। बच्चों आज एक बड़ा ही रोचक चैप्टर शुरू होने वाला है। टाइम एंड वर्क का ही पार्ट है। बहुत सारी बुक्स में इसको टाइम एंड वर्क में दिया जाता है, पर हम लोग इसको ना अलग सेपरेट चैप्टर मान के सॉल्व कर रहे होंगे, क्योंकि इसके जैसे जितने भी इसकी जाति के क्वेश्चन हैं उन सभी को आज सॉल्व कर देंगे। कोशिश करेंगे कि ये ख़त्म हो जाए आज ही, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है और बहुत आसानी से आप सब समझ सकते हो। पूरे मैथ्स का सबसे आसान चैप्टर इसको आप मान भी सकते हो। ठीक है, बहुत ही शानदार तरीके से हम इसे ख़त्म भी कर पाएंगे अगर आज कर पाए तो। बच्चों एक दूसरी बात है कि आज सभी लोगों को टेस्ट देना है ग्यारह बजे, और सही एक बजे मैं रिजल्ट भी घोषित कर रहा हूँगा ग्यारह से एक के बीच, ये बच्चों ध्यान रखना। और एक बजे जो रिजल्ट घोषित होगा इस बार टॉपर्स को कुछ हम अपनी तरफ से भेंट करेंगे, जो ओरिजिनल टॉपर्स होंगे उनकी पहचान हम लोग कर लेंगे, क्योंकि जो नंबर्स आएंगे उनको हम फिर उनसे कॉल करके पता लगा लेंगे कौन रियल है और कौन फेक है, और जो फेक है उसका नाम भी घोषित किया जाएगा, ये आदमी बनावटी है। ठीक है, तो <clears throat> सही एक बजे ये रिजल्ट घोषित होगा, ग्यारह बजे बिल्कुल टेस्ट आपका ओपन हो जाएगा। और उचित इनाम में आपको ये टी शर्ट हम लोग गिफ्ट करेंगे जो मैंने खुद ने पहन रखी है, ये तो आपके लिए जाएगी एक सम्मान में कि आपने ये अपने लिए जीती है। चलिए, चाहे वो ऑनलाइन के बच्चे हो या ऑफलाइन के, जो हम देखेंगे टेस्ट में अगर वो आ पाए शुरू के, मतलब हमारा मत मकसद है अभी हम तीन सौ प्लस वाले जो बच्चे हैं कोई आ पाए टेस्ट में तो उनको दें। ठीक है, चलिए <clears throat> तो कोशिश करो कि एक आध बच्चा ऑफलाइन में से भी आए। चलिए, तो ये यूपीएसआई के लिए ही आज ये ऑफर, एसएससी जीडी वालों के लिए तो नहीं है। ठीक है बच्चों, तो आ, मिश्र समानुपात यानी compound proportion number one video है भाई, पहली ही वीडियो है और चैप्टर को शुरुआत करने जा रहे हैं बहुत ही आसान से। पहले मैं आपको अगर इसका आप कहो कि जी बेसिक बता दो, तो बच्चों बेसिक सिर्फ इतना ही है। अगर मैं आपसे बोलने लगूं कि बेसिक में क्या है, बेसिक में सिर्फ ये बात है कि जैसे हमने कभी पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जैसे पाँच, और ये मैं बात करूं ये तो बहुत बड़ा हो रहा है, चलो।
कोई चीज है, पांच आदमी, हम लिखते हैं कि पांच आदमी किसी काम को पांच दिन में करते हैं, तो उसी काम को पंद्रह आदमी कितने दिन में करेंगे। तो ये जो चीज़ है ये बिल्कुल वही क्वेश्चंस होते हैं। आपने सिक्स्थ सेवन्थ स्टैंडर्ड में ये क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन वहाँ पर टीचर इनको ना ऐसे तीर लगा के ऐसे करवा के पता नहीं क्या क्या बना देते हैं। तो हम यहाँ पर सीधा सीधा ही करेंगे कि ऊपर जो आदमी और दिन है उनकी आपस में गुणा, और जो दूसरी शर्त है जो पंद्रह आदमी कितने दिन, तो ये बस काट पीट के और उत्तर आ जाएगा पांच बटे तीन। बस इस सवाल का आंसर, अर्थात ऊपर की शर्त की गुणा बटे नीचे की शर्त का भाग। अर्थात ये बच्चों ऐसा होता है कि ऊपर की शर्त, जैसे मान के चलो कि आदमी और दिन, एक बात और समझना इसमें बेसिक बात ही है कि जैसे हम बोलने लगे दस आदमी किसी काम को छह दिन में करते हैं, तो ये क्या मतलब है कि कुल मिलाकर के ये साठ रहा, साठ ही तो रहा। ऐसे समझ लो दस आदमी को छह दिन लग रहे हैं तो ये साठ काम रहा होगा, ऐसे आप इसको मान लो गुणा करके। तो अगर कोई आपसे पूछे कि बारह आदमी इस काम को कितने दिन में करेंगे, तो बारह के साथ यहां पर वो संख्या आएगी जो ये भी साठ बन जा। मतलब यहां पर वो संख्या क्या आएगी, जैसे ऊपर साठ है, दस छिंग साठ, तो बारह के साथ वो संख्या आएगी जो साठ बन जाए, अर्थात यहां पांच आएगा। तो अगर आपको यहां का पूछा है तो हम लोग ये भी करते हैं कि ऊपर की गुणा और नीचे का भाग, तो अब भी आपका वही पांच ही आएगा। तो कुल मिलाकर के ये बात ये होती है कि ऊपर की गुणा बराबर होती है नीचे की गुणा के। इन शर्तों में जितनी ऊपर से गुणा आएगी उतनी ही नीचे की गुणा आएगी, सेम, ठीक है। इसलिए हम काट देते हैं, भाई जो आएगा यहां वो इसकी गुणा करके ही बराबर आता होगा। तो हम डायरेक्ट ऐसे सोच के कि भाई क्या गुणा करें कि साठ आ जाए, ऐसे ना सोच के हम करते हैं ऊपर की गुणा में नीचे का भाग देते। बाकी ये तरीका ये होता है कि ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा, बस इतना सा मतलब है इस बात का, ठीक है। तो अब इस चीज से, इस कॉन्सेप्ट से हम बहुत सारे सवाल बहुत ही आसानी से बच्चों कर रहे होंगे। तो अभी हम देखते हैं हम लोग कि क्या क्वेश्चन है हमारे सामने। क्वेश्चन है ये, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इस चैप्टर का बच्चों, पहला क्वेश्चन इस चैप्टर का देखिए, चालीस पुरुष किसी काम को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं, यदि काम को निर्धारित समय से तीन दिन पहले पूरा करना हो तो कितने पुरुषों, पुरुष और नियुक्त करने चाहिए। तो बच्चों बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है जो अभी बताया था। पुरुष और बच्चों दूसरी शर्त क्या है? पुरुष पंद्रह दिन। तो पहली शर्त में सिर्फ दो ही चीजें मिली, एक पुरुष कितने हैं और कितने दिन में वो करते हैं। तो ये आपको खुद ही बनाने पड़ेंगे दो कॉलम, पुरुष और दिन की ही बात चल रही है। तो बच्चों मैं कहूंगा कि चालीस पुरुष किसी काम को पंद्रह दिन में करते हैं, पंद्रह दिन में करते हैं। और बच्चों आगे कि इस काम को निर्धारित समय से तीन दिन पहले, तो पंद्रह दिन से तीन दिन पहले खत्म करना है, अर्थात ये अब काम बारह दिन में करना है। तो कितने व्यक्ति और बढ़ाने होंगे, कितने पुरुष और नियुक्त करने होंगे। तो हम ये देख लेते हैं बच्चों कि चालीस आदमी पंद्रह दिन में कर रहे हैं, तो बारह दिन में कराने के लिए कितने आदमी चाहिए? तो ज्यादा आदमी चाहिए कि नहीं? भाई चालीस से तो ज्यादा ही लगेंगे, क्योंकि चालीस पे तो वो पंद्रह दिन में हो रहा है। तो मैं देखूंगा कितने आएंगे, टोटल आदमी देखने हमें। तो बच्चों टोटल अगर मैं देखूंगा तो तीन पंजे पंद्रह, तीन चौके बारह और चार से दस बार। मैंने ये कहा कि पचास व्यक्ति टोटल चाहिए, टोटल इतने व्यक्ति चाहिए। अगर काम बारह दिन में करवाना है तो इतने लोग टोटल होने चाहिए। तो पहले कितने हमारे पास, चूंकि उसने बोला है और कितने लगाने होंगे, अर्थात चालीस तो पहले ही लग रहे हैं, तो बच्चों दस व्यक्ति और लगाने होंगे। तो इसलिए और वाले सवालों में ये काम भी आपको करना पड़ेगा कि और कितने चाहिए, और ये आते हैं टोटल, क्योंकि इससे तो टोटल ही आएगा, इससे तो वो आएंगे ना बच्चों जो बारह दिन में कर पाएंगे, इससे तो वो आएंगे। अब बारह दिन में कितने लोग कर पाएंगे? पचास लोग कर पाएंगे, पचास, क्योंकि चालीस को पंद्रह दिन लग रहे हैं, पचास को बारह दिन लगेंगे। और बच्चों अगर पचास बारह दिन में कर पाएंगे, पहले लोग चालीस लगे हुए हैं, तो और कितने चाहिए? वो खुद कह रहा है और कितने चाहिए, तो चालीस तो उसके पास हैं, इसलिए हमें दस और चाहिए। चलो आगे बढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों, अगला क्वेश्चन क्या कहता है जरा देखिए, जरा देखिए। ये देखिए उत्तर इसने अजीब अजीब से बना रखे हैं ताकि वो आपको उलझा सके, इसमें आकि आपको उलझा सके। तो देखो बच्चों बिल्कुल सेम टू सेम सवाल है, बस क्वेश्चन एक्स वाई में आ गया है। तो हम देखें व्यक्ति है, देखो बच्चों व्यक्ति है और दिन है, क्या काम भी है अलग अलग? नहीं, जब तक सेम काम रहे, पहली शर्त में भी वही काम और दूसरी में भी वही काम, फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है बच्चों। पहली शर्त में भी वही काम, दूसरी में भी वही काम, क्योंकि खुद ही कह रहा है उसी काम को, सेम काम है दोनों कंडीशन में, और जब सेम काम रहेगा तो टेंशन नहीं लेनी बच्चों। तो हम कहेंगे एक्स व्यक्ति इस काम को एक्स दिन में खत्म कर रहे हैं, खुद कह रहा है ना सवाल, फिर बोलता है उसी काम को वाई व्यक्ति कितने दिन में पूरा कर देंगे बच्चों? और देखो काम तो अलग-अलग है ही नहीं। अगर काम यूं होता कि ये एक्स का वाई काम को और ये जेड काम को, तो मैं काम लिख के एक और कॉलम बना रहा होता, ठीक है। और बच्चों अब उत्तर क्या आएगा? बहुत सारे बच्चे तो ये सोचेंगे कि इसका उत्तर एक्स स्क्वायर बटे वाई आएगा, बहुत सारे बच्चे यही सोचेंगे, और ये गलत है बच्चों। ये गलत क्यों है? क्योंकि जब भी आपका प्रश्नवाचक, हाँ ठीक है ये उत्तर, मैं गलत मैं कह रहा हूं, तो बच्चों जब भी प्रश्नवाचक नीचे आएगा, जब भी प्रश्नवाचक नीचे आएगा तो उत्तर ऊपर आएगा, ठीक है। जब भी प्रश्नवाचक नीचे आएगा तो उत्तर ऊपर आएगा, तो यहां ऊपर ही तो आ रहा है, बिल्कुल सही है। अगर ये प्रश्नवाचक यहां होता तो पहले ये चीज लिखी जाती, ठीक है। अगर प्रश्नवाचक ऊपर होता नीचे एक्स होता तो फिर नीचे की चीज पहले, और जो उसके साथ है ना प्रश्नवाचक के साथ, वो नीचे लिखी जाती है। तो ये तो नीचे, ये तो सही आ रहा है, यानी प्रश्नवाचक नीचे है तो ऊपर की चीज पहले, और जो प्रश्नवाचक के साथ लिख रही है वो बाद में लिखी जाएगी। अर्थात ये उत्तर तो सही है, इसमें बिल्कुल भी कोई डाउट किसी को नहीं होगा, ठीक है। ये इसलिए मैंने आपको चौंकाया था क्योंकि आप इस बात पर ध्यान दें, ठीक है, कि भाई प्रश्नवाचक की बात पर नहीं तो सबका आ ही गया, और जब सबका आ जाता है कोई बच्चा ध्यान नहीं देता। इस बात का ध्यान रखना, अगर प्रश्नवाचक ऊपर आएगा तो उत्तर y बटे x यानी y पहले लिखा जाएगा, अगर प्रश्नवाचक नीचे आएगा तो ऊपर की चीज पहले लिखी जाएगी, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर बटे वाई। तो यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ सकता हूं बच्चों। मेरा ऐप लुप लुप कर रहा है, हाँ तो एक नंबर है हमारा, हाँ ये दिक्कत आती है किसी किसी मोबाइल में, तो नाइन थ्री, अभी तो नंबर भी ओपन नहीं हुआ होगा, नौ बजे कॉल कर लें, हम लोगों को सही हो जाएगा। Nine three double one seven three seven four और सिक्स सेवन, ये नंबर है, ठीक है, सही हो जाएगा। क्योंकि किसी किसी के बच्चे के में दिक्कत आती है, मोबाइल टू मोबाइल डिपेंड करता है, करवा देंगे सही। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, सात पुरुष किसी काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, कितने अतिरिक्त पुरुष और काम पर लगाने होंगे ताकि पहले से दो गुना काम आठ दिन में पूरा हो जाए। बच्चों इस बार काम अलग आ गया, आप खुद बताओ, पहले कुछ और काम है, इस बार कुछ और काम है। तो भाई हम तीन चीजें बनाएंगे इस बार। पुरुष तो हमें दिखाई दे रहे हैं, दूसरा हमारा दिन भी दिख रहा है, और तीसरी बच्चों काम भी एक नेक्स्ट, क्योंकि अलग-अलग काम है। अब तक के ऊपर के दोनों सवालों में काम बच्चों एक जैसा आता था, पूरे दोनों सवालों में चेक कर लो, काम एक जैसा था, बोलता था उसी काम को, तो इसलिए काम बनाने की जरूरत ही नहीं है। तो बच्चों यहां पर तो जरूरत पड़ेगी, सात पुरुष बारह दिन में किसी काम को पूरा करते हैं, कोई एक काम होगा उसको पूरा करते हैं। फिर बोलता है कितने अतिरिक्त, अतिरिक्त जब भी लग जाएगा तो भैया जो उत्तर आएगा उसमें से इन पहले वालों को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम अतिरिक्त यानी टोटली निकालेंगे, अतिरिक्त बाद में निकलता है। तो कितने आदमी, कितने आदमी और लगाने होंगे ताकि पहले से दुगना काम आठ दिन में समाप्त हो जाए। बच्चों हमारा तो एक ही ध्येय है कि भाई जब अगर हमें एक प्रश्नवाचक मिल गया और बाकी सारी शर्तें मिल गई तो हम कोशिश करते हैं कि भाई ऐसे काट पीट मचा दें। पर बच्चों एक बात ध्यान रखना कि जब भी काम का कॉलम बनता है तो काम को उल्टा जरूर करना। काम अगर बना ही नहीं है कॉलम तो कोई दिक्कत नहीं, कहीं भी अगर सवाल में काम पिक्चर में आया तो उसको ऊपर नीचे करना ही होगा, करना ही होगा, क्योंकि काम समय का उल्टा होता है। क्योंकि जितना ज्यादा काम करोगे तो भाई उस यानी कोई ब-, कोई आदमी जितने कम समय में करता है तो हम मानते हैं ये ज्यादा काम करने वाला आदमी है। एक आदमी खेत को दो दिन में काटता है और एक आदमी उसी खेत को मान लीजिए छह दिन में काटता है, तो हम कहेंगे दो दिन वाले का काम ज्यादा है, उसका वो अच्छी दक्षता दिखाता है। इसलिए कहते हैं दिनों से यानी समय से उल्टा होता है काम, इसलिए हमें काम उल्टा ही रखना पड़ता है इनके साथ। तो बच्चों अब इस काम को हमें उल्टा करना पड़ेगा, उल्टा करना पड़ेगा। तो हम क्या करें कि जो ऊपर की शर्त का एक काम था उसे नीचे पहुंचा दें और नीचे की शर्त में दुगना काम था उसे ऊपर पहुंचा दें, बस। और अब काट पीट जो करना है करिए। दो चौके आठ, चार तिया बारह, और हम कहेंगे इक्कीस। और इक्कीस उत्तर क्या बच्चों, इक्कीस पुरुष। ये टोटल है, टोटल क्या हमें टोटल पूछा है? नहीं, हमें पूछे अतिरिक्त कितने। तो अतिरिक्त के लिए क्या करते हैं बच्चों कि जितने जितने पहले लगा रखे हैं उनको माइनस कर दूंगा, अर्थात चौदह अतिरिक्त चाहिए, क्योंकि पहले वाले नहीं, आने और आगे वाले लोग चाहिए। ठीक है, उम्मीद है क्लियर हो गया होगा और अब तक के सारे सवाल आपको बहुत अच्छे से समझ भी आ रहे होंगे। अब बच्चों ये वाला क्वेश्चन देखो, ये वाला क्वेश्चन देखो, चौथा क्वेश्चन, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस पे भी चलेंगे भाई। जब कोशिश ये करूंगा कि आज ही इस चैप्टर को खत्म करना है तो फिर निश्चित बात है कि बहुत अच्छे लेवल तक लेके जाएंगे। सर अब चलता हुआ बंद हो रहा है इस ऐप में। अभी आज की वीडियो बच्चे यूट्यूब पर भी है, तो आज यूट्यूब पर देख लो प्लीज, ठीक है। और नौ बजे ऐप को कॉल करना, हम आपका ऐप सही करवा देंगे, हमारी टीम बिल्कुल सही करवा देगी आपके ऐप को, सही है। तो देखिए चौथा क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी होना चाहिए। जीके का बैच कब आ रहा है? जीके पहली बात तो मैराथन आ रही है कल सुबह आठ बजे से, जान झोंकने आ रहे हैं हमारे तीन टीचर जो चार सब्जेक्ट को कवर कर रहे होंगे। तो बच्चों कुल मिलाकर के कल यूपीएसआई वाले बच्चों से स्पेशली बोल रहा हूं कि कल बारह घंटे की मैराथन को आप जरूर करें, क्योंकि आपके लिए भी वो मैराथन उतने ही काम की है, क्योंकि आप भी बाकी जी के आपकी भी पिछड़ी हुई है, ठीक है। मतलब हम करवाएंगे यहां भी, पर आप वो क्लास ले लेंगे तो एक बेसिक बहुत अच्छा बन जाएगा जीएस का आपका, ठीक है। चलो तो चौथा क्वेश्चन, पॉलिटी तो खैर आपको जरूरत इतनी नहीं पड़ेगी, पर फिर भी एक बेसिक नॉलेज पॉलिटी में देखो कि आपके लिए वो खेल लगेगी जो भी पॉलिटी कराई जाएगी उसमें। सुबह आठ से शाम आठ तक कल चलेगी क्लास। हाँ तो बच्चों एक्स आदमी किसी काम को तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं, यदि काम पर छह अतिरिक्त आदमी और लगाए जाते तो काम दस दिन पहले समाप्त हो जाता। और तो आदमियों की आरंभिक संख्या क्या है बच्चों जरा देखो, आदमी है और काम की वही बात है, दुगना काम वगैरह तो नहीं बोला है, सिर्फ दो ही कॉलम में हमारा काम चल जाएगा। तो हम कहें कि एक्स आदमी तीस दिन में, एक्स आदमी इस काम को तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि काम पर छह अतिरिक्त आदमी और लगाए जाते तो यानी छह आदमी और बढ़ा देता इस काम पर, छह अतिरिक्त आदमी और लगा दूं इस काम पर, तो काम दस दिन पहले, अर्थात बच्चे कितने दिन में, बीस दिन में खत्म हो जाएगा, यही तो बोला है। तो बच्चों कहीं भी कोई प्रश्नवाचक दिखाई दिया आपको? कहीं भी नहीं, तो काटपीट नहीं करनी, सीधी सी बात है। तो फिर क्या होता है, एक शर्त मैंने जो बताई थी, क्या बताई थी शुरुआत के सवाल में ही, कि ऊपर की गुणा हमेशा बराबर होती है नीचे वालों की गुणा के। तो यहां से फिर आपका x का मान निकल जाएगा। तो वो वाली बात यहां काम आ गई है, क्योंकि काट पीट जब नहीं मचा सकते तो एक काम तो कर सकते हैं कि इन दोनों की गुणा बराबर है इन दोनों के गुणा के, बस। तीन भी होते तो तीनों की कर देते, उसमें क्या दिक्कत थी। तो बीस की गुणा इन दोनों में कर दूंगा बच्चों, और मैंने देखा ये तीस एक्स है और बीस की अगर इधर गुणा करूंगा बीस एक्स प्लस एक सौ बीस, और तीस एक्स में से अगर बीस एक्स घटाऊंगा तो बच्चे दस एक्स बराबर एक सौ बीस, और एक्स का मान आ रहा होगा एक सौ बीस बटे दस, यानी क्या x क्या है, बारह व्यक्ति जो आरंभ में माने थे हमने, और वही पूछा है, तो आदमियों की आरंभिक संख्या वो तो x थी, तो वो बारह व्यक्ति थे। बहुत ही आराम से बच्चों इस सवाल का आंसर आ गया होगा आप सबका। तो अगर प्रश्नवाचक होता तो हम काटते पीटते, पर बच्चों यहां तो काट भी नहीं सकते ना। तो फिर जब भी x लगे ना किसी सवाल में तो आपको करना वो ऐसे ही है कि ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा, ठीक है। चलिए, और ना ऐसे x को काटा जा सकता है, कोई सोचे, कोई ऐसे सोच रहा हो x से x कट जाएगा, नहीं, जब तक इसके साथ प्लस में चीज है तब तक इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते आप। चलो अगला सवाल देखो, ये फिर एक x में आ गया है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, बहुत ही आसानी से सॉल्व करेंगे। पांचवा क्वेश्चन बच्चों जरा देखिए और समझिए और समझिए। ये काम दे रखा, कितनी बढ़िया बात है, सवाल सब कुछ दे रहा है आपको, सब कुछ। चलिए भाई, भाई बड़ी लेट आ रही है हॉस्टल पार्टी। पांचवा क्वेश्चन ये देखो, रोजगार विद Ankit मोहित, मेरा कमेंट क्यों नहीं देखते सर? भाई देख लिया आज तो। आ, मोहित आप कमेंट शो नहीं हो रहे इसलिए। नहीं नहीं शो हो रहे हैं, सबके कमेंट शो हो रहे हैं। नोटिफिकेशन क्यों नहीं मिलता हमें? नहीं नोटिफिकेशन आज डाला नहीं क्या शिवम? डाला है, आया हुआ है नोटिफिकेशन तो। जीएस की मैराथन तो सब्जेक्ट वाइज वीडियो से अपलोड करना बाद में आसान देखने पर, नहीं सब्जेक्ट वाइज नहीं करेंगे अपलोड। ठीक आया है नोटिफिकेशन, हाँ सही है। तो पांचवा क्वेश्चन देखिए, व्यक्ति दिन, दो ही तो चीजें हैं और तीसरा नीचे काम दे दिया है। तो बच्चों व्यक्ति दिन और क्या है, काम है। व्यक्ति दिन काम, तो शुरुआत में कितने व्यक्ति हैं? X minus one, X minus one, ठीक है। और दोबारा में कितने हैं? एक्स प्लस वन, ये दिन है, ये दिन है, सही है, ठीक है। और आगे ये कितना काम है इनका? पांच काम है, तो इनके साथ छह ले दो, यही करूंगा ना भाई, जिनका पांच है उनका छह कर दूंगा, उल्टा करता हूं ना काम को तो, तो इनका पांच दे रखा है ना, पहले वाले की शर्त का पांच काम है और दूसरे वाले के ये है। तो x, दूसरे वाली शर्त है x plus one, x plus two और भाई आगे है पांच, पांच, क्योंकि नीचे का काम ऊपर, ऊपर का नीचे। प्रश्नवाचक तो है ही नहीं बच्चों इस सवाल में, तो कैसे करें बताओ, कैसे करें बताओ? किया किसी ने? हाँ बहुत बढ़िया। तो बराबर रख दो, ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा, क्योंकि जब प्रश्नवाचक नहीं होता चाहे शर्तें तीन ही हो, पर काम उल्टा करना मत भूल जाना, नहीं तो सब कुछ भुला देगा सवाल। तो भाई ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा, तो बच्चों इन दोनों की गुणा तो मुझे साफ पता है कि एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा, क्योंकि a plus b a minus b का होल स्क्वायर है, तो, तो a square minus b square है, तो इनकी गुणा तो यही आएगी। और भाई आगे क्या है, इसमें छह की गुणा है, और इन दोनों की गुणा, गुणा करनी आती है आपको बीजगणितीय पदों की तो मैं सिखा देता हूं, नहीं आती तो पहले इस x की इन दोनों में गुणा करूंगा, तो x की इन दोनों में करूंगा तो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स, इस x को खत्म कर दिया। अब वन की इन दोनों में करूंगा तो वन की x में करोगे तो प्लस एक्स और वन की दो में करोगे तो प्लस दो। ठीक है बच्चों, लेकिन साथ में साथ में पांच की भी तो होगी पूरे में, हाँ जी होगी वो तो, उसमें तो कोई बात ही नहीं है। तो इधर छह की कर दो, छह एक्स स्क्वायर माइनस छह, और उधर अगर मैं ये तीन एक्स हो गया बच्चों, ये क्या हो गया तीन एक्स, दो एक्स प्लस एक एक्स। अब पांच की गुणा कर लो, पांच एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स और प्लस दस।
ये हुआ, ठीक है। और देखो मैं इसका ये तो तरीका है ही, एक और आसान तरीका बताऊंगा, ठीक है, इसमें भी आसान मिलेगा। छह एक्स स्क्वायर में से पांच एक्स स्क्वायर गए तो एक्स स्क्वायर, पंद्रह एक्स को इधर ही ले आओ, माइनस के होगा, माइनस छह और माइनस दस इधर आएगा तो माइनस के सोलह होगा। अब बच्चों ये द्विघात समीकरण हो सकता है बहुत लोगों को नहीं आती हो करनी, पर सीख लो, सिखा भी देता हूं कि पन, ये फैक्टर बनेंगे सोलह एकम सोलह, क्योंकि सोलह की उधर एक में गुणा सोलह एकम सोलह, तो माइनस के सोलह एक्स और प्लस का एक्स, इसको लिखा जा सकता है एक्स स्क्वायर माइनस के सोलह एक्स और प्लस के एक्स माइनस सोलह बराबर जीरो। यहां से एक्स कॉमन तो एक्स माइनस सोलह और यहां एक्स माइनस सोलह वन कॉमन लेके आ जाएगा। और बच्चों एक्स माइनस सोलह दोनों में से निकलेगा, जो आती होगी जिनको समीकरण वो इसको ऐसे लिख देंगे और एक्स का मान सोलह आ रहा होगा और उत्तर ये रहा सोलह। तो ये एक तरीका है द्विघात समीकरण को हल करने का, ठीक है। द्विघात समीकरण क्यों बन गई? क्योंकि दो बार x था और x की x में मल्टीप्लाई होगी तो वह द्विघात बनती है, ठीक है बच्चों। तो ये एक तरीका है जो द्विघात से पढ़े लिखे बालक कर लेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन बच्चों इसके अलावा मैं दूसरा तरीका आपको बता देता हूं, क्योंकि ये तरीका सबको पसंद नहीं ऐसे करना। तो मैं यहीं से दूसरा तरीका खोज के आपको बता रहा हूं कि भाई आप ऑप्शन का यूज कर लेना यहां से और x की जगह ये मान रख लेना। मान लीजिए मैं यहां पर सोलह रख लूं, देखिए ये तो सवाल ही है, इसमें तो मैंने कुछ अपने पास से x माना नहीं, वो तो सवाल ने x दिया है, तो उसमें तो मैं कर क्या सकता हूं। तो इसमें सोलह रख दूंगा x की जगह, पहला ऑप्शन। तो सोलह माइनस एक यानी पंद्रह और सोलह प्लस एक यानी सत्रह, और ये छह है ही, तो ये गुणा बराबर होनी चाहिए क्या नीचे की गुणा, अर्थात बराबर है तो ये पूरे पूरे आपस में कट जाने चाहिए। तो देखूंगा ऐसे काट के, गुणा भी नहीं करनी फिर मेरे को। तो भाई x प्लस वन क्या है सत्रह, x प्लस टू क्या है उन्नीस, और ये क्या है पांच, सॉरी सॉरी अठारह, अठारह, सोलह और दो अठारह। तो भाई अब ये अगर पूरे पूरे कट गए तो यही उत्तर है, मतलब ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा आनी चाहिए, यही तो होता है। चाहे तो आप गुणा कर लो सबकी, ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा, अगर ये दोनों बराबर ही हैं तो ये कट भी जाएंगे पूरे पूरे। तो मैं देख लेता हूं पूरे पूरे कट रहे हैं, गुणा से बच जाऊंगा अगर ऐसे देखता हूं तो छह तीन अट्ठारह, तीन पंजे पंद्रह, पांच से पांच कट गया सब कुछ। तो ये क्या रहा, बिल्कुल सही उत्तर रहा और किसी में ऐसा नहीं होगा। अर्थात जिस ऑप्शन को यहां x की जगह रखने से ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा आ गई, वही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो हमें पूरी द्विघात समीकरण हल ही नहीं करनी।
सही है, उम्मीद है आप सबको समझ में आ गया होगा ये वाला तरीका भी। चलो जी सर क्लियर, क्या बात है, बहुत बढ़िया, क्लियर ही रहने चाहिए बस, होगा ही तब यूपीएसआई, नहीं होगा नहीं अगर बिना क्लियर के तो। ये नहीं समझ आया गुरुदेव, कहने लगे बालक अरे भाई दूसरे तरीके से करो, ऑप्शन वाले से। देखिए छठा क्वेश्चन क्या बोलता है, छठा क्वेश्चन क्या बोलता है, ये देखिए। बुक कब आ रही है सर जीडी की? भाई बहुत बार बताया है, फिर बता रहा हूं, इसी महीने आ जाएगी। तारीख आप मान लो कि तीस से पहले पहले आ जाएगी। और बताओ, पर रोकी हुई है ताकि सिलेबस एक बार देख लें, क्योंकि अगर कुछ चेंज हुआ तो सारी कॉपियां बिगड़े ना उसकी। वैसे 99.99% चेंज नहीं होना, पर फिर भी जब तक नोटिफिकेशन ना आए तब तक बुक निकालनी बेकार की बात लगती है। चलिए जीडी का बैच एक अप्रैल से आएगा भाई, और कोई क्वेश्चन मत करो अब तो, क्योंकि बैच यूपीएसआई का चल रहा है। चलो तो छठे क्वेश्चन की बात, यदि आठ व्यक्ति छह घंटे प्रतिदिन काम करके सप्ताह में छियानवे सौ रुपया कमाते हैं, तो सात व्यक्ति पांच घंटे प्रतिदिन काम करके, सप्ताह भी अलग अलग हो गए, दो सप्ताह में कितनी धनराशि कमाएंगे? बच्चों धनराशि क्या करके आ रही है? काम करके। तो धनराशि को हम काम मान ले तो कोई बुरा थोड़ी है, क्योंकि धनराशि काम ही है। धनराशि किस अनुपात में मिल रही है? काम के रेशो के हिसाब से। तो मतलब यहां छियानवे सौ का काम किया, यहां कितने का काम करेंगे, यही तो पूछ रहा है। यहां छियानवे सौ का काम है, यहां कितने का काम है। तो काम की जगह आप धनराशि रखोगे इस बार, ठीक है। बस इतनी सी बात है बच्चों। और देखो व्यक्ति है, जो चीज अलग अलग है उसके कॉलम बनेंगे ही, फिर घंटे हैं, और फिर बच्चों सप्ताह है, और फिर क्या है, काम है। और काम इस बार किसमें है? रुपया में है। बस काम का रूप अलग अलग आएगा, वो आपको पहचानना पड़ेगा, क्योंकि ये काम ही है। अब बच्चों व्यक्ति आठ हैं, घंटे छह लग रहे हैं, सप्ताह एक लग रहा है, और इनका पहली शर्त वालों का काम छियानवे सौ है, तो इसे दूसरी शर्त में पहुंचा देंगे। बात समझ में आई कैसे किया ये? ठीक है। और दूसरी शर्त पे आ जाओ बच्चों, सात व्यक्ति हैं, पांच घंटे हैं, दो सप्ताह करेंगे, कितना काम करेंगे या कितना धन अर्जित करेंगे, तो इसका धन ऊपर वाली शर्त में चला जाएगा। यही तो पूछ रहा है। बस काम उल्टा हमने कर ही लिया, और बच्चों उत्तर लगा दो, बस उत्तर है। देखो कितना आसान सवाल हो गया। तो काट पीट मचाओ भाई, दो चौके आठ, और कुछ नहीं कट रहा तो इधर ही काट दो, छह चौका चौबीस, चौका छियानवे, चार सौ बार। भाई ये चौबीस गुणा कर ली, चौबीस चौका छियानवे, चार सौ बार, या छह से पहले काट दो फिर चार से काट दो, आने चार सौ पहियो, चार पंजे बीस, बीस सत्ते एक सौ चालीस, चौदह हजार रुपया आप सबका उत्तर आ रहा होगा। और बच्चे आप कहो कि ये तो उत्तर नीचे आ रहा है, तो उससे कोई मतलब नहीं है, प्रश्नवाचक अगर ऊपर होगा तो उत्तर नीचे ही आएगा, ठीक है, प्रश्नवाचक नीचे लगा होगा तो उत्तर ऊपर आएगा, वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो हम कहेंगे सीधा सीधा उत्तर इस सवाल का चौदह हजार रुपए। उम्मीद है आप सबको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। और अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ये देखिए बच्चे, ये तो बड़ा ही आसान सा सवाल आपके लिए होना चाहिए, होना चाहिए, क्योंकि ये तो वो है जो बड़े बूढ़े पूछते थे कभी, है ना। किसी के घर में पूछा हो भैया ऐसे इतने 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 दिन में हो जा तो इतने इतने कितने दिन में हो जाएंगे, ठीक है। तो बारह बंदर बारह केले बारह मिनट में खा सकते हैं, तो चार बंदर चार केले कितने मिनट में खाएंगे? बंदर है, काम क्या कर रहे हैं जो बताओ, बंदर केला खा रहे हैं भाई, वो भी तो काम है ना उनका। बंदर मिनट और उनका काम, जो भी क्रिया कर रहे हैं वो काम है। तो इस बार केले खाने का काम कर रहे हैं तो वो भी तो काम ही है ना एक प्रकार से उनके लिए। तो हम कहेंगे कि बारह बंदर बारह मिनट में बारह केले खाते हैं, तो ये काम हमने नीचे पहुंचा दिया, बस। तो बोलता है चार बंदर चार केले, चार केले ये रे कितने मिनट में खाएंगे? तो भाई काम उल्टा कर दिया ना हमने पहले ही, तो बारह से बारह कट गया, चार से चार, उत्तर क्या आ गया? सिर्फ बारह। तो कितने आराम से आप कह सकते हो कि भाई इस सवाल का आंसर बारह ही आएगा। बारह क्या आएगा जो पूछा, मिनट। तो बारह मिनट आपका इस सवाल का आंसर है। अब ये सवाल से जोड़ के बच्चे सोचते हैं कि दस कपड़े दस मिनट में सूखते हैं धूप में, हैं, तो एक कपड़ा कितनी देर में धूप में सूखेगा? तो वो तो उत्तर बच्चों उसका दस ही मिनट आएगा, क्योंकि वो कोई धूप अलग थोड़ी लेगा, वो भी उनके साथ ही मिलके लेगा। तो उसमें वो रीजनिंग को मिक्स मत करना इसके साथ, ठीक है, क्योंकि धूप तो भैया उनको बराबर ही लग रही है, ये थोड़ी है कि वो बांट रहे हैं धूप आपस में। ये देखो।
यहां देखो बच्चों, आठवां क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन Ankit सर कराएंगे मैराथन में ज्योग्राफी को बच्चों। ठीक, यदि पी व्यक्ति प्रतिदिन पी घंटे काम करके पी इकाई कार्य करते हैं तो एन व्यक्ति एन घंटे प्रतिदिन काम करके एन दिनों में कितना काम करेंगे? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बताते हुए भी ये लग रहा है बार बार एक ही चीज क्यों बता रहा हूं मैं। व्यक्ति, घंटे और भाई तीसरी चीज क्या है? काम ही है, और तो कुछ है ही नहीं, तीन ही तो चीज है भाई, व्यक्ति कितने, घंटे कितने और काम कितना। तो चलो तो बना दो बच्चों, पी व्यक्ति कितने घंटे, पी घंटे, पी इकाई काम, पी नीचे पहुंच जाएगा, काम तो उल्टा करना है। और एन व्यक्ति एन घंटे कितने इकाई काम, ये आ गया वो सवाल। अब भाई पी से पी काट दोगे। अब बच्चे लोग क्या सोचते हैं कि पी बटे, ऐसा ऑप्शन नहीं दिया, नहीं तो बहुत सारे बच्चे इसको ये गलती कर देते, पी बटे एन स्क्वायर, जो कि गलत है, जो मैंने पहले भी बताया था। क्यों गलत है? क्योंकि बच्चों अगर प्रश्नवाचक ऊपर है तो उत्तर की शुरुआत नीचे से होगी, अर्थात एन स्क्वायर पहले आएगा और जो प्रश्नवाचक के साथ लिख रहा है वो नीचे जाएगा। क्या कुछ हमने मिस कर दिया है क्या? एन व्यक्ति एन दिनों, ओहो वो पी दिन छूट गए हैं उसमें, ये दिन भैया दिन छूट गए, दिन का भी बना लेना, इसमें सवाल नहीं छोड़ दिए। पी दिन आ जाएंगे यहां और यहां एन दिन आ जाएंगे, अब आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, इसको करेक्शन कर लेना। पी व्यक्ति प्रतिदिन पी घंटे काम करके पी दिन तक पी इकाई कार्य करते हैं, पी दिन तक भी आएगा ऊपर। ठीक है, अब आ जाएगा आपका उत्तर, पी से पी और आपका एन क्यूब बटे पी स्क्वायर उत्तर होगा। पी स्क्वायर बटे एन क्यूब मत कर देना, ठीक है, एन क्यूब बटे पी स्क्वायर। तो यहां पी दिन भी आएगा बीच में, बस एक लाइन ऐड कर लेना बच्चों। ठीक, फिर क्या मतलब तीन नहीं है, एक तो मैं कह रहा हूं मिस है ना, चार पी है टोटल, टोटल चार पी है, तीन एन है, एक तो पूछा है एन के साथ वाला, चार चीज ऊपर चार नीचे, बात खत्म। पी एक मिस है इसमें, पी दिन काम करके वो मिस है, यही तो कह रहा हूं इतनी देर से। चलो आगे बढ़ो, आगे आ जाओ।
ये देखिए बच्चों, ये क्वेश्चन है। एक काम को कुछ मजदूर सौ दिनों में पूरा कर सकते हैं। <clears throat> बच्चों ये जो पार्ट है इस चैप्टर का, मैं बार-बार बोल रहा हूं कि ये आपका टाइम एंड वर्क से अलग करके मैं इसको पढ़ा रहा हूं, ताकि ये चीज आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आ जाए और इस चैप्टर के सवालों को आप बहुत ही आसानी से कर भी पाएं, ठीक है, घर पर अपने, ठीक है। और टाइम एंड वर्क को मैं बिल्कुल सेपरेट रूप से पढ़ाना चाहता हूं, इस चैप्टर से एकदम अलग, जो हमारा शुरुआत हो जाएगी जल्दी, यानी कल की क्लास में हो जाए या मंडे की में या ट्यूसडे की में। तो प्री पार्ट मानो इसको वर्क एंड टाइम का। एक काम को कुछ मजदूर सौ दिन में पूरा कर सकते हैं, लेकिन दस मजदूरों की अनुपस्थिति के कारण यह काम एक सौ दस दिनों में पूरा हुआ। आरंभ में काम पर कितने मजदूर लगे थे? तो भाई कुछ मजदूर की बात है, मजदूर की बात है और आगे दिन, काम वही है, तो मैं कहूंगा एक्स मजदूर शुरू में लगे थे, काम सौ दिन में पूरा कर सकते थे, लेकिन दस मजदूर शुरू से ही अनुपस्थित रहे तो काम एक सौ दस दिन में पूरा हुआ। तो आरंभ में कितने मजदूर लगे थे, यही तो पूछ रहा है। तो फिर जब भी कोई प्रश्नवाचक नहीं है तो क्या ऐसे काट दूं? नहीं, ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा। यहां कितना अच्छा काम कर जाएगी आपकी ये बात। तो सौ एक्स, और अगर आपको एक्स से दिक्कत लगती है हल करने से तो यहां भी जुगाड़ बताए देता हूं, एक्स की जगह बस ऑप्शन रख देना और काट के ले आना बराबर, ऊपर नीचे एक जैसा। अगर मैं एक्स की जगह ऑप्शन सौ रखूं तो सौ गुना सौ और नीचे नब्बे गुना एक सौ दस, क्या बराबर आ पाएगा? आप कहोगे नहीं। फिर आप एक सौ दस रखोगे, एक सौ दस गुना सौ और नीचे रखोगे एक सौ दस माइनस सौ, दस, सौ गुना एक सौ दस और ऊपर से भी एक सौ दस गुना सौ, बराबर उत्तर एक सौ दस। ऐसे आप ऑप्शन से भी कर सकते हो इसको, ठीक है। यहां एक ऑप्शन मान लो, अगर एक्स से इतनी एलर्जी है तो, तो सौ एक्स और यहां एक सौ दस की इसमें गुणा करूंगा, अब मैं तरीके से ही कर रहा हूं, और एक सौ दस की दस में करूंगा तो ग्यारह सौ हो जाएगा। और भाई एक सौ दस इधर लाके घटा दूं तो माइनस के दस एक्स और माइनस के ग्यारह सौ। पर एक्स से इतनी एलर्जी मानना ठीक नहीं, अगर आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं तो भाई ऐसे ही करें इस सवाल को, क्योंकि मेंसुरेशन टू डी और थ्री डी अगर सीखना है तो ये चीजें आपको सीखनी होंगी, पक्षांतर वगैरह सब कुछ।
ये लीजिए दसवां सवाल। आठ पुरुष किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, छह दिनों के बाद, छह दिनों के काम के बाद चार आदमी और काम पर लगा दिए जाते हैं, तदनुसार शेष काम कितने दिनों में समाप्त होगा। मैं कहता हूं ये वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है और इस सवाल पर बहुत सारे सवाल और भी बनते हैं, ठीक है। इसको बहुत गौर से समझना। और इसकी खास बात होती है कि जब काम शुरू हो जाता है उसके बाद कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है, बीच में कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है कि दो दिन बाद ये हुआ, छह दिन बाद ऐसे हो गया, सब कुछ सही चल रहा होता है पर बीच में कुछ ना कुछ गड़बड़ करता है। तो ये इसकी पहचान है, इतने दिन बाद ये और हो गया, ठीक है। तो अब हम इस सवाल को अगर बहुत ही सिंपल वे में बच्चों कराऊं तो बहुत सिंपल तरीका बच्चों इसका सीखना, पुरुष और ये क्या है दिन, बहुत सिंपल वे में। आठ पुरुष बच्चे लोग क्या कर जाते हैं कि इसको आठ बारह और तब इसको सोचते हैं आगे, न्यू रख के छह दिन बाद अब क्या करें, चार आदमी और भी लगा देंगे, बारह लगा देंगे, और अब से इस काम को कितने दिन में अब उलझते रहेंगे, अब क्या करें भाई, आपने रखा ही गलत है शुरू से, इसलिए और ये गलती मत करना आगे से, ठीक है। ये तरीका नहीं है इस सवाल को रखने का। इस सवाल का फोकस शुरू से ही शेष पे रहता है, शेष काम क्या बच रहा है। अर्थात आठ पुरुष किसी काम को करने में बैठते हैं, आठ पुरुष तो बारह दिन में कर सकते हैं, किया नहीं है। और हम अब सीधे छह दिन बाद की स्थिति पर आते हैं। छह दिन बाद, तो इसका मतलब इनने छह दिन तो काम कर लिया, छह दिन तक तो इन्होंने किसी ने छेड़ा ही नहीं था इनको, छह दिन तक तो बेचारे आठ ही आदमी लगे रहे। काम कितने दिन में हो जाता? बारह दिन में। छह दिन जो कर लिया उसको छोड़ो, शेष बताओ इनके लिए कितने दिन का काम और बाकी था ये। भाई छह दिन तक इन्हें कर लिया, जो कर लिया उसको छोड़ो, क्योंकि हमें तो शेष काम पे फोकस करना है। तो काम इनके लिए कितने दिन का बचा है ये? ये अगर सब कुछ सही चलता रहता तो कि आठ आदमी इस बचे काम में छह दिन में ना कर देते। हमें बचा काम देखना है भाई, बचा काम तो आठ आदमी इस बचे काम में छह दिन में कर लेते कि नहीं कर लेते? बिल्कुल कर लेते। अब यूं कह रहा है इस बचे काम पर, पर ये आठ आदमी पे छह दिन में नहीं करवा रहे, ये कह रहे हैं इस बचे काम पे चार आदमी और ले आए। तो यही काम जो आठ आदमी छह दिन में जिसे करते, वही काम बारह आदमी कितने दिन में करेंगे? भाई वही तो शेष है, शेष भी तो वही है। आठ आदमी पे जो काम छह दिन में होगा, बारह आदमी पर वही काम कितने दिन में होगा? उत्तर। तो ये शेष काम की अपने आप ही समझ में आ जाएगा अब आपको। और उत्तर बच्चों देखो कितना आसान सवाल ये बन गया।
कितना आसान, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हमें ये देखना होगा कि जितने दिन तक काम हो चुका है उसको हटा दो टोटल दिन में से, बचा काम छह दिन का ही रहेगा। मान लो ये आठ दिन बाद आते तो मैं कहता आठ आदमी फिर आठ दिन बाद आ रहे हैं तो आठ दिन काम हो गया, अब इनके लिए चार दिन का काम बाकी है, तो मैं फिर यहां चार रखता। अगर ये चार दिन बाद आते तो आठ आदमियों ने चार दिन काम कर लिया, अभी बाकी काम कितने दिन का बचा, आठ दिन का, तो यहां फिर आठ रखता। ठीक है, तो कुल मिलाकर के बात क्लियर हो गई होगी सबको, अब कोई डाउट इसमें नहीं है। एक बार और नहीं, मैंने तीन बार समझा दिया अब तो इसको। चलो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर और समझना है तो यहां आएगा, और समझना है तो यहां क्लियर होगा बहुत ही शानदार तरीके से बच्चों। एक छात्रावास में एक सौ बीस छात्रों के लिए पैंतालीस दिन का भोजन था। उस छात्रावास में तीस छात्र और आ जाते हैं। उस छात्रावास में मिस कर दिया क्या कुछ दिन बाद? हाँ, कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? पहले जितना ही भोजन दिया जाए। ठीक है, यदि उस छात्रावास में तीस छात्र और आ जाते हैं तो प्रत्येक छात्र को पहले जितना ही भोजन दिया जाए, तो भोजन कितने दिनों में समाप्त होगा? बताओ भाई। एक सौ बीस छात्र, ये तो सिंपल वाला सवाल है, इसमें तो कोई बाद वाद वाली कंडीशन ही नहीं है कि भाई ये छात्र हैं। ये तो पहला सवाल होना चाहिए था इस चैप्टर का। छात्र ये दिन है, एक सौ बीस छात्र पैंतालीस दिन ये भोजन कर सकते थे। यदि छात्रावास में तीस छात्र और आ जाएं, तीस छात्र यानी डेढ़ सौ छात्र हो जाएं और भोजन उतना ही खाएं जितना पहले खाते थे, तो प्रत्येक छात्र को पहले जितना ही भोजन मिले, तो भोजन कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? तो भोजन भाई इसमें तो कुछ भी नहीं है, यही तो होगा, यही होगा इसमें तो। इसमें जब यूं ही नहीं बताया कितने दिन बाद बाद की कोई कंडीशन ही नहीं है, तो ऐसे ही करूंगा। और बच्चों ये सवाल तो खत्म हो गया, पंद्रह ती पैंतालीस, बारह ती छत्तीस, इसमें तो कुछ था ही नहीं, इसमें तो जैसी लैंग्वेज है ऐसा सवाल है। चलो भाई आगे बढ़ो, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और थोड़ा दो दिन बाद वाली कंडीशन, कितने दिनों बाद वाली कंडीशन यहां पूछ ली है।
ये अच्छा सवाल है, मतलब हर बार ये हो दो दिन बाद तीन दिन बाद तो हम कर जाते हैं, लेकिन यहां खुद ही पूछ लिया कितने दिन बाद ऐसा हुआ, तो भाई ये सवाल पड़ेगा जबरदस्त। पांच मजदूर किसी घर को बीस दिन में बना सकते हैं, तो कितने दिनों के बाद दो मजदूर और काम छोड़ देने चाहिए ताकि यह घर तीस दिनों में बन जाए। यूपीएसआई लेवल है भाई सवाल का, चाहे आप ऑप्शन से करो चाहे आप बिना ऑप्शन के करो, अच्छा सवाल है। आपने कर दिया तो मैं मानूंगा कि आप बहुत अच्छे दावेदार हैं। करिए कोशिश, ऑप्शन से भी ले सकते हो, ऑप्शन में भी कोई बुराई नहीं है, और बच्चों एक्स से भी कर सकते हो। मैं दोनों ही चीजों से इस सवाल को करा के बताऊंगा आपको। करिए, देखता हूं उत्तर बहुत कम बच्चों का आ रहा है सही, बहुत कम बच्चों का उत्तर सही आ रहा है इस सवाल का। पांच भी आ रहा, दस भी आ रहा, पंद्रह भी आ रहा, आठ भी आ रहा, मतलब सारे ही आ रहे हैं ये, इसलिए बढ़िया सवाल है फिर तो सही है। ग्यारह से एक बजे तक होगा टेस्ट, ग्यारह से एक, यूपीएसआई का टेस्ट ग्यारह से एक चलेगा, ठीक है। देखो दस पंद्रह के ऑप्शन ज्यादा चल रहे हैं, देखते हैं भाई यूपीएसआई लेवल बोला है तो कुछ तो दम होगा सवाल में। अब आपने पिछला सवाल जो सीखा था वो पूरा झोंक देना है इसमें, अर्थात जो दसवां करवाया था मैंने, ग्यारहवें में तो कुछ था ही नहीं। तो भाई मजदूर है, मजदूर है और दिन है, दो ही चीजें पूरे सवाल में, ध्यान देना बच्चों। पांच मजदूर किसी घर को बीस दिनों में बना सकते हैं, पांच मजदूर किसी घर को बीस दिन में बना सकते हैं, लेकिन बच्चों कुछ दिन बाद अगर गड़बड़ होती है तो बीस नहीं लिखते, क्योंकि हमें शेष काम पे फोकस करना होता है। तो हम कहते हैं कि तो कितने दिनों बाद, अगर कोई बच्चा एक्स से कर रहा है तो पहले एक्स से बता देता हूं कि एक्स दिन बाद, इसको एक्स मान लो। तो पिछले सवाल में क्या किया था आपने कि भाई छह दिन बाद हुआ था तो बारह टोटल दिन में से छह दिन घटाए थे तो बचा काम आया था, बचे दिन का काम। तो हम यही करेंगे कि बीस दिन का काम है तो इसका मतलब बीस दिन में कर सकते हैं, लेकिन एक्स दिन बाद गड़बड़ हुई है तो ये काम बीस माइनस एक्स दिन का बच रहा होगा इनके लिए।
करते हैं कि नहीं? मान लो पांच दिन बाद आते तो मैं कहता पांच आदमियों का पंद्रह दिन का काम नहीं है ये, हैं? ये कहता छह दिन बाद हुई है गड़बड़, तो मैं कहता पांच आदमी इस काम है, अगर छह दिन बाद गड़बड़ हुई है तो छह दिन तो कर लिया, चौदह दिन का काम नहीं है। और एक्स दिन बाद है तो बीस माइनस एक्स नहीं आएगा। वही तो कर रहा हूं, वही तो कर रहा हूं। यहां बात समझ में आई है? ठीक है। अब आगे क्या बोला है, तो कितने दिन बाद दो मजदूरों के काम छोड़ देने से, तो मजदूर तीन रह गए, मजदूर तीन रह गए, तो छोड़ देना चाहिए ताकि यह घर तीस दिनों में बन सके। बच्चों तीस दिनों में बन सके तो इसका मतलब ये तीस रख दूं क्या यहां? नहीं नहीं, एक्स दिन तो लग चुके हैं ना तीस में से पहले ही, तीस दिन तो टोटल में घर बनना चाहिए। तो यहां पर तीस माइनस एक्स आएगा कि नहीं आएगा ये बता दो बस। भाई यूं कह रहा है पांच दिन करने के बाद अब ये घर तीस दिन में बनना चाहिए, या दस दिन करने के बाद ये घर तीस दिन में टोटल बनना चाहिए। तो बीस ही तो रखेंगे, बीस दिन ही तो बच रहे हैं अब इनके लिए काम करने को, क्योंकि दस दिन तो काम ऊपर हो चुका है या पांच दिन तो काम ऊपर हो चुका है। तो जितना भी है, जितने दिन बाद काम हो चुका है तो उससे कम दिन यहां बचेंगे। और बच्चों अब तो उत्तर हो गया, ऊपर की गुणा बराबर नीचे की गुणा रख दीजिए, उत्तर आ गया। पांच की गुणा इन दोनों में करूंगा तो सौ माइनस पांच एक्स और बच्चों नब्बे माइनस तीन एक्स। और अगर मैं बोलूं बच्चों तो ये माइनस पांच एक्स प्लस तीन एक्स हो जाएगा इधर आके, और उधर नब्बे है उधर माइनस सौ हो जाएगा जाके, और ये माइनस के दो एक्स बराबर माइनस के दस आ जाएगा। और एक्स मतलब यानी कितने दिन बाद गड़बड़ हुई है, पांच दिन बाद। हमने वही तो एक्स माने थे और यही तो पूछा है कितने दिन बाद, एक्स दिन बाद, अर्थात एक्स तो पांच है, तो पांच ही उत्तर इस सवाल का आएगा। यही ये सवाल था, ठीक है। और जो बच्चा ऑप्शन से करना चाहता है अब मैं उसको ऑप्शन से बता देता हूं। अब उसको ऑप्शन से, ये था एक्स का तरीका, अब ऑप्शन से सुन लो। अब ऑप्शन विधि, हिट एंड ट्रायल मेथड, ये देखो ऑप्शन। अब मेरे को पता है बच्चों, अगर मैं पंद्रह मानूंगा, पांच मजदूर है, पंद्रह दिन बाद कोई आया है तो इसका मतलब पांच दिन, भाई पंद्रह दिन बाद गड़बड़ हुई है तो बचा काम कितने दिन का, क्योंकि बीस दिन में कर ही लेते वो। पंद्रह दिन बाद अगर मैं इसको मानूं, पंद्रह दिन बाद यानी पंद्रह दिन तक तो इन्होंने काम कर लिया था, तो इनके लिए पांच दिन का ही काम बाकी था। दो मजदूर छोड़ गए तो काम तीन मजदूरों को ही करना है। काम पूरा तीस दिन में हो जाए तो तीस में से पंद्रह दिन तो इन्होंने खराब कर लिए पंद्रह दिन बाद, तो यहां पर बच्चों पंद्रह आना चाहिए कि नहीं, काट के देख लो, अगर ये पंद्रह आ रहा होगा तो यही उत्तर है।
यही उत्तर है। पंद्रह क्या आ पाएगा? आप कहोगे नहीं आ पाएगा, नहीं आ पाएगा, तो ये ऑप्शन गलत। और अब मैं सीधा पांच रख के दिखा देता हूं आपको। पांच मजदूर पांच दिन बाद, अर्थात काम अभी पंद्रह दिन का बाकी है। देखो ना, पांच मजदूर बीस दिन में कर लेंगे। अब मैं कह रहा हूं पांच दिन बाद आए तो इसका मतलब ये पंद्रह दिन लगे रहते तो काम होता। पांच दिन बाद, पांच दिन तो हो चुका है, तो अभी पंद्रह दिन का काम बाकी है इनके लिए। और तीन मजदूरों को इसी काम पे ही तो लगना है जो उनका पंद्रह दिन का बच रहा था। और भाई अब जो काम पर टोटल तीस दिन लगने चाहिए, पांच तो पहले ही लग चुके हैं, पांच तो पहले ही लग चुके हैं, तो यानी अब पच्चीस आना चाहिए हल करके। क्या पच्चीस आ रहा है? तो हम देखें बच्चों पच्चीस आ रहा है, बस बात खत्म हुई। ठीक है, तो पांच दिन तो वो लग गए, पच्चीस और लग गए, टोटल तीस दिन में काम खत्म हो चुका होगा। चलिए बिल्कुल सही है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो अगले सवाल की तरफ। ये देखिए तेरहवां क्वेश्चन क्या बोलता है, तेरहवां क्वेश्चन क्या बोलता है भाई। सवाल में दम था बारहवें में, मैं मानूंगा जहां कितने दिन बाद पूछेगा थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उसको एक बार और समझना, दो बार समझना, तीन बार में क्लियर होगा जाके। ठीक है, अगर किसी को बार बार नहीं समझ आया उनके लिए बोल रहा हूं। किसी स्थान पर चार सौ व्यक्तियों के लिए इकतीस दिनों के लिए पर्याप्त खाद्य सामग्री थी। अट्ठाईस दिनों के बाद दो सौ अस्सी आदमी स्थान छोड़कर चले गए, तो शेष व्यक्तियों के लिए शेष सामग्री कितने दिन के लिए पर्याप्त होगी? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है बच्चों, ये बिल्कुल उसी का ही पार्ट है। व्यक्ति और भाई दिन, दो ही चीजों से सवाल को खत्म कर देते हैं हम, सामग्री वामग्री छोड़ो। चार सौ आदमी इकतीस दिन खा सकते थे, पर इकतीस दिन नहीं खाया, कुछ गड़बड़ हुई। कब? अट्ठाईस दिनों के बाद। जो खा लिया क्या वापस ला सकते हो उनके पेट से? नहीं, हमें शेष पे फोकस करना है, इसलिए जो खा लिया वो तो गया। तो भाई चार सौ आदमियों के लिए अट्ठाईस दिन तो खा गए, तो तीन ही दिन तो और खा सकते थे ये। इकतीस दिन की थी ना सामग्री, अट्ठाईस दिन खा गए, खत्म मामला। तो बाकी बचा भोजन तीन ही दिन का था, तीन ही दिन का था बच्चों। अट्ठाईस दिन के बाद ऐसा हुआ कि दो सौ अस्सी, अब इस बचे हुए पे आ रहे हैं, अब जो होगा काम वो बचे पे ही तो होगा, या जो खा लिया उस पे होगा? नहीं, बचे पे होगा। तो बचा तो यही तो है, चार सौ आदमियों का तीन दिन का ही तो बच रहा है। तो दो सौ व्यक्ति, अस्सी व्यक्ति स्थान छोड़ के चले गए, तो एक सौ बीस बचे कि नहीं बचे? भाई चार सौ थे, दो सौ अस्सी गए, तो एक सौ बीस आदमी इस बचे भोजन है जो तीन दिन का था उनका, इनके लिए क्या दिन चल जाएगा? बस न्यू पूछ रहा।
400 आदमी, 400 आदमी जिसे 3 दिन चला सकते थे, 120 आदमी कितने दिन चलाएंगे? ज्यादा दिन चलाएंगे। देखें कितने आ रहे हैं, 0 से 0, 3 चौके, मैं कहूंगा 10 दिन चला देंगे। और ये रहा उत्तर। यही तो पूछा है कि शेष सामग्री, शेष तो यही थी, इनके लिए कितने दिन चलेगी। बहुत सिंपल वे में बच्चों ये सवाल हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ें क्या? चलो आगे बढ़ो। उम्मीद है सबको बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। एक बार अपने हाथ से जरूर निकालें आज का टेस्ट देने के बाद। चौदहवां क्वेश्चन, चौदहवां क्वेश्चन, 60 आदमी किसी काम को 250 दिन में समाप्त कर सकते थे, उन्होंने साथ मिलकर 200 दिन तक काम किया, बहुत शानदार काम किया। उसके पश्चात खराब मौसम के कारण काम को 10 दिनों के लिए बंद रखना पड़ा। बहुत बढ़िया। तदनुसार काम को समय पर पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त आदमियों की अतिरिक्त आदमियों को काम पर लगना पड़ेगा? देखो क्या सवाल आया है। देखो बच्चों, बिल्कुल ऐसा ही सवाल है लगभग। करिए कोशिश। 60 आदमी 250 दिन में कर सकते थे, 200 दिन तक काम किया मिलके, तो 60 आदमी 200 दिन तक, देखो बच्चों मैं इस सवाल को तोड़ दूंगा, गर्दन से पकड़ रहा हूं इसको भी, आदमी और दिन बिल्कुल तोड़ मरोड़ के पेश करूंगा और यही सवाल खत्म हो जाएगा। 60 आदमी 250 में कर सकते थे, हुआ नहीं पर, क्योंकि हमें तो बचे कुचे पे फोकस करना होता। 200 दिन तक तो कर लिया, तो ये 50 दिन में कर सकते थे बचे काम को। 60 आदमियों के लिए तो ये काम 50 दिन का ही बच रहा था, 50 दिन का ही बच रहा था कि नहीं बच रहा था बताओ? जब 200 दिन में किया तो 50 दिन के लिए ही तो काम बच रहा था। लेकिन हुआ क्या, उसके पश्चात खराब मौसम के कारण 10 दिन खराब हो गए। 50 दिन का टाइम था, टाइम पे देना काम, 10 दिन मौसम ने खराब कर दिए। तदनुसार काम को समय पर ही पूरा करना है, अर्थात काम 40 दिन में ही करना, क्योंकि 50 दिन हमारे पास ही तो बच रहे हैं, 10 दिन मौसम में दिक्कत हो गई तो काम तो अब 40 दिन में करना पड़ेगा। तो 40 दिन में काम को कराने के लिए कितने आदमियों की जरूरत पड़ेगी? खत्म सवाल। बताओ भाई, इसमें है ही क्या?
यही तो सवाल है पूरा। क्या हमने हर चीज का यूज कर लिया? हाँ, इस 200 का भी यूज हुआ। कैसे हुआ? 250 में से 200 गए तो 50 दिन का काम 60 आदमियों के लिए बचा। इस 10 दिन मौसम का क्या यूज हुआ? क्योंकि 10 दिन मौसम ने खराब कर दिए, अब काम 40 में ही करना होगा। अब 60 आदमी 50 में कर सकें तो 40 दिन में काम करवाना, तो टोटल कितने आदमी चाहिए? तो बच्चों देखो 75 आदमी चाहिए टोटल, 75 टोटल चाहिए अगर 40 में करवाना है तो। कितने और चाहिए अतिरिक्त? 15। 60 तो है हमारे पास, 15 आदमी और चाहिए होंगे। बताओ इस सवाल में था क्या? कुछ भी नहीं था। अगर आप इसको अच्छे से समझ लोगे तो ये सवाल जहां से शुरू हुआ वहीं खत्म हो जाएगा आंखों ही आंखों में। ठीक है, बात बढ़ाता चला जाता है पर होता कुछ नहीं है सवालों में। बच्चों अगला सवाल देखो, अगला सवाल ये ठेकेदार के सवाल होते हैं। ठेकेदार, ठेकेदारी के सवाल देखो बच्चों। पीडीएफ सॉल्यूशन का लिंक मिल रहा है बच्चों, हम प्रॉफिट लॉस तक कर दिया है, उससे बाद में अभी वीडियोस बन रही हैं, ठीक है, मिल जाएगा, बहुत जल्द मिल जाएगा, ठीक है। तो बहुत जल्दी हम लोग लिंक लगा देंगे, मतलब थोड़ा वेट करना पड़ेगा, 15 दिन 20 दिन आपको बिल्कुल मिलेगा। जो आपसे बोली गई है हर बात बच्चों पूरी करेंगे, उसमें कोई शक आपको नहीं होना चाहिए। विकास आया है क्या सर आज पूछना सर, कोचिंग में कोई पूछ रहा है भाई विकास आया है, कौन है विकास? डिमांड हो रही है आपकी, तो एक विकास रावत आपकी डिमांड कर रहे हैं यहाँ, जानते हो? हैं? अच्छा दोस्त ही है, देखो कहां से कहां कांटेक्ट भेड़ रहे हो, है ना? सही है, सही है भाई, चलो बढ़िया। ये देखो 15वां क्वेश्चन, किसी को ऐप में कोई दिक्कत है, बच्चा कह रहा है वीडियो डाउनलोड नहीं होती, मैं बोल रहा हूं हमारा हेल्पलाइन नंबर है, खूब चीख चीख के कह रहा हूं, इस नंबर पे कॉल कर दो, आपको 9 से 6 कॉल किया करो, आपका कॉल भी उठेगा और समस्या भी सॉल्व होगी। ठीक है भाई, इतना ही तो कर सकता हूं, बताओ इससे ज्यादा और क्या करूं। एक ठेकेदार किसी काम को 124 दिनों में काम करने का ठेका लेता है और 120 आदमियों को काम पर लगाता है, तो 64 दिनों के बाद वह पाता है कि काम का 2/3 भाग पूरा हो चुका है। सही है। तो बच्चों जब भी ठेकेदारी के सवाल होंगे ना, ठेकेदारी के सवाल।
ये बड़े इंटरेस्टिंग सवाल होते हैं बच्चों। कैसे? जैसे आप देखो, मतलब मैं आपको एक प्रैक्टिकल यूज बताता हूं इन चीजों का, मतलब ये क्यों ऐसा बनता है सवाल और कहां आप इसका यूज कर सकते हो। जैसे कहीं कोई मकान बनाना है किसी मिस्त्री को गांव में, और उसने कह दी कि भैया ब्याह है 10 अप्रैल का या 10 मई का या 10 जून का। उसने कही 10 मई का ब्याह है, यहाँ शादी है, उससे पहले अगर तूने बना दिया तो एक एक पैसा लेके जाइए अपना, और जो एक दिन भी लेट हुआ तो फिर एक पैसा नहीं मिलेगा। ठीक है, अब ठेकेदार पूरा टेंशन में रहेगा कि उसे काम टाइम पर ही देना है। ठीक है, तो वो क्या करेगा कि 10 मई तक उसको काम करना है, तो वो अपने अंदाजे से क्या करेगा कि भाई मैं 100 आदमी यहां लगा दूं काम पर, 100 आदमी काम पे लगा दूं। मान लो 10 मई के बच रहे हैं, अभी 10 मई के मान के चलो 50 दिन बच रहे हैं, ठीक है, 50 दिन बाकी हैं 10 मई के, तो भाई 50 दिन उसने टारगेट सेट कर लिया कि मेरे 100 आदमी, उसने अंदाजा लगाया यार ऐसे ऐसे इतना काम, तो उसने कैलकुलेशन करके 100 आदमी 50 दिन है इसमें निपटा देंगे। ठीक है, अब क्या होता है कि वो 50 दिन बाद ही चेक करने आएगा क्या? नहीं, वो बीच में छापा मारेगा कि काम आधा पर्दा हुआ है नहीं। वो उसने अंदाजे से आएगा यार मैं 25 दिन बाद जाके एक बार साइट पे तो देख लूं, कहीं ऐसा ना हो काम ही टाइम पे पूरा ना हो, तो बीच में चेक करने आ जाता है। और वो मान लो 25 दिन छोड़ के उसे 5 दिन और लग गए कहीं दूसरी साइट पे, वो 30 दिन में जाके पहुंचा। 30 दिन में तो आधे से ज्यादा काम निपटना चाहिए था, और उसने देखा आधे से कम काम हुआ। अब वो टेंशन में आ गया। अब वो क्या करेगा कि यार और मजदूर लगाने हैं क्योंकि मेरे पास 20 दिन ही बाकी हैं, क्योंकि काम तो टाइम पे ही देना है। तो वो 20 दिन के हिसाब से अपने अंदाजे से और बीच में मजदूर बढ़ाना चाहेगा। तो कितने मजदूर बढ़ा दे ताकि वो काम टाइम पर पूरा हो जाए। यही सवाल ये होते हैं, सेम सवाल। तो बात समझ में आ गई, ये टाइम पे देने की बाउंडेशन इन सवालों में होती है। उम्मीद है आपको ये स्टोरी के साथ अब ये सवाल मुश्किल नहीं लगेंगे। तो ठेकेदार ने 124 दिन में पूरा करने का ठेका लिया और वो अंदाजे से 120 आदमी उसने काम पर लगा दिए, लेकिन 64 दिन बाद, काम था 124 दिन में, 64 दिन बाद आके छापा मारा उसने और देखा काम का दो तिहाई हिस्सा कर दिया और दिन तो लगभग अभी आधे से ही हुए, तो यहां तो मजदूर हटाने पड़ेंगे उसे और इन्हें दूसरी साइट पे यूज करूं, यहां तो टाइम पे हो रहा बहुत बढ़िया काम, टाइम से आगे चल रहे हैं, तो कभी-कभी हटाएगा भी। तो भाई यहां पर आदमी और दिन दो ही चीजों की बात होती है और तीसरी चीज है काम कितना हुआ। तो आदमी 120 लगाए उसने, 120, 64 दिन बाद आके देखा, जितने दिन उन्होंने काम किया है उससे मतलब नहीं है, वो तो टोटल ठेका है। तो जितने दिन उन्होंने काम किया, 120 ने 64 दिन काम किया और काम का दो हिस्सा कर दिए, ठीक है, दो हिस्सा कर दिए। भाई तीन में से कितना कर दिया? दो। अब शेष कितना बच रहा है? तीन में से एक, तो एक ही तो शेष है ना। ऐसा लेकर बटे वाले को तीन में से दो कर दिया तो एक बचा। तो बच्चे ये जो काम है ना ये नीचे जाएगा और नीचे का काम ऊपर आएगा, बचा क्या है? एक। तो देखो अब कह रहा है तो अब उसे काम पर से कितने आदमी को हटा लेना चाहिए ताकि काम समय पर पूरा हो जाए। पूरा होने में तो एक काम बाकी है ना, बस दो तो हो ही चुका है, और समय पर पूरा करना तो अभी तो साठ दिन बाकी है उसके पास, क्योंकि 124 दिन में करना, साठ दिन है उसके पास, तो कितने आदमी की जरूरत पड़ेगी? तो 120 से कम की पड़ेगी, और जितने कम की पड़ेगी वही बता दो, 120 में से कितने ने वापस ले जाए वो। तो भाई उत्तर आ गया, देखो तो सही, दो से दो, तो चौसठ व्यक्तियों की जरूरत है, चौसठ व्यक्ति की जरूरत है, जरूरत जरूरत है। और भाई कितने हटाने कितने पड़ेंगे अब? तो 120 थे, चौसठ घटा दो, छप्पन आदमी हटा दो, ये लो ऐसे। तो ये रहा सवाल, ठीक है। तो बच्चों इस सवाल को ऐसे करते हैं, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। इस दो बटे तीन का क्या यूज है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये दो काम करे थे ऊपर वालों ने तो काम नीचे जाएगा ही, और एक काम नीचे वालों का बचा था तो वो ऊपर ले दिया था। और साठ दिन बचे हमारे पास, और कितने आदमियों की जरूरत है? आदमियों की जरूरत थी चौसठ की, आदमी लगे हुए हैं एक सौ बीस, तो कितने वापस ले जाए वो? छप्पन को यहां से निकाल ले जाए। ठीक, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बिल्कुल सेम टू सेम है? देखो बच्चों क्या सेम टू सेम है, एक बार और कर लिया जाए ये ठेके वाला सवाल, तो फटाफट कर दो ताकि आपकी और प्रैक्टिस हो सके। बच्चों ये तो खुद करना है अब आपको, जल्दी से करो, इसमें मेरी हेल्प की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, नहीं पड़नी चाहिए। एक ऊपर क्यों गया? क्योंकि काम उल्टा होता है अर्जुन भाई, आप इसका मतलब लेट जुड़े हैं, निश्चित रूप से आप लेट जुड़े हैं, क्योंकि इस पर शुरू में ही बहुत मूंड मार चुका हूं कि काम नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे जाता है। ठीक है, टाइम से जुड़ा करो और या फिर क्लास को एकदम शुरू से देखा करो जहां से चल रही है। पहला मूंड बेकार में नहीं मारते वो।
उसमें शेष काम क्यों नहीं लिया? तो है भाई, दो काम और बचा काम एक, तीन में से दो काम था, बचा काम एक, लिया शेष काम। क्या बोल रहे हो आप, दो और एक क्या है? और वो भाई राहुल कुमार एडवांस मैथ्स, हाँ। और बच्चों मैं ध्यान आपका इस बात पर भी खींचना चाहूँगा कि देखिए मेंसुरेशन टू डी थ्री डी मैं भी पढ़ाऊंगा, लेकिन शाम को राहुल सर पढ़ाने वाले हैं टू डी और थ्री डी। अगर आप अभी से शुरुआत कर लेंगे तो एक बार शायद कर सकते हो बहुत अच्छे से। तो चार से उनकी क्लास होती है, चार बजे से पाँच बजे तक टू डी शुरू होने वाला है। अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो आप ऑनलाइन वो क्लास ले सकते हैं चार से पाँच, ठीक है। शुरुआत आप सब लोग कर सकते हैं। अगर आपको मैथ्स को और स्ट्रांग बनाना चाहते हैं तो वो क्लास लेना शुरू कर दो, ठीक है। एक घंटे की वो क्लास होगी, तब तक आप टू डी भी अपना कवर कर चुके हो, और जब मैं कराऊंगा तो आगे आगे आप भागोगे टू डी में। चलो ठीक, सोलहवां क्वेश्चन, एक ठेका छप्पन दिनों में पूरा करने के लिए एक सौ चार आदमी काम पर लगाए गए जो प्रतिदिन आठ घंटे काम करते हैं। तीस दिनों में काम करने का दो बटे पांच भाग पूरा हो गया। तो बच्चों छप्पन दिन में ठेका पूरा करना था ठेकेदार ने, और एक सौ चार काम पे लगा दिए, तो आदमी लगाए और घंटों के हिसाब से भी काम करवा रहा है। इस बार तो घंटे भी हैं, दिन भी है, अलग-अलग दिन, और बच्चों काम भी है। चार चीज है इस बार। देखो एक सौ चार आदमी उसने काम पर लगाए, आठ घंटे काम करवाता है लोगों से, और तीस दिन में जाकर के दो काम हुआ बच्चों, तो दो काम हुआ पांच में से दो ही तो हुआ, पांच में से दो हो चुका है, इसलिए नीचे लिया काम, ऊपर वालों ने किया काम नीचे। और फिर क्या बोला कि कितने अतिरिक्त आदमी लगाए, अतिरिक्त जब भी बोलता है तो टोटल आएंगे एक सौ चार घटाना पड़ेगा, आदमियों को काम पर लगाना होगा ताकि काम समय पर पूरा किया जा सके। समय कितना है टोटल? छप्पन दिन का, तो छब्बीस दिन बाकी हैं अभी, छब्बीस दिन में इन, इनसे करवाना और नौ घंटे काम करवाना और शेष काम को करवाना इनसे, तो पांच में से दो तो ऊपर वालों ने कर दिया, अभी तीन काम बाकी है, तो नीचे वालों का काम ऊपर जाता है, ऊपर वालों का नीचे जाता है। पांच में से दो इनने कर दिया तो तीन ही तो बचा, ठीक। और बच्चों उत्तर आ गया, जरा काट पीट लेते एक बार, तो देखो छब्बीस चौका हो एक सौ चार, और दो से ये काट दो दो बार, और देखो तीन से तीन बार, बहुत बढ़िया कटेगा, तीन से दस बार। अब देखो आठ दूनी सोलह और दूसरे में एक सौ साठ, टोटल एक सौ साठ व्यक्ति चाहिए टोटल, ये टोटल हैं। तो कह रहा है कितने अतिरिक्त चाहिए, तो पहले कितने लगे हुए हैं हमारे पास एक सौ चार, तो छप्पन और चाहिए, और अतिरिक्त छप्पन चाहिए होंगे। जब भी अतिरिक्त की बात करेगा तो बच्चों पहले वाले जो लगे हुए हैं वो घटाने पड़ेंगे उसमें से, तो ये हमारा टोटल आता है। चलो क्लियर, एकदम क्लियर क्या सभी को? बहुत सही, बहुत सही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं बच्चों, सत्रहवां क्वेश्चन है, सत्रहवां क्वेश्चन है, टोटल उन्नीस क्वेश्चन लाया था इस चैप्टर के, क्या हो पाएंगे? चलो देखते हैं भाई। खूब लंबा चौड़ा लग रहा है क्वेश्चन तो देखने में, पर देखो मुझे लगता है कि आप इसको टहला दोगे। ये लीजिए, क्योंकि लंबी लंबी लैंग्वेज के हो जाते आते हैं क्वेश्चन, कभी कभी यूपीएसआई में देखने को मिल जाते हैं। हाँ मेंसुरेशन मैं भी पढ़ाऊंगा, पर मैं जब पढ़ाऊंगा जब पहले खत्म कर लूंगा अर्थमेटिक, तब तक वहां शुरू कर सकते हो। संडे को मैराथन है, जी हाँ जीएस मैराथन है। और ऐसे सवाल जो आपको लंबे लगे और कॉन्फिडेंस हिलाए ना, इनको बाद के लिए छोड़ना, पेपर में टाइम मिले तो देखना, नहीं तो जयराम जी की आगे बढ़ना, ठीक है। तो सत्रहवां क्वेश्चन, तो मतलब अपना टाइम, क्योंकि हौसले तो वैसे ही डाउन कर देता है ना लंबा सवाल कि हमसे नहीं होगा, पर होगा, देखते हैं उसको, पर एक बार तो छोड़ के ही बढ़े, क्योंकि इसको बाद में भुगतेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि आसान आसान सवाल भी हमारे छुट जाएं इस चक्कर में। ठेकेदार हिसाब लगाता है कि यदि वर्षा न हो तो उसकी पंद्रह व्यक्तियों की टीम एक पुल का निर्माण सौ दिन में कर सकती है। देखो कहानी तो समझा रहा है वो, सवाल यहीं खत्म हो जाएगा। सौ दिन में अगर बारिश ना हो तो पंद्रह आदमी सौ दिन में कर लेंगे। मान लीजिए कि वर्षा वाली टी, दिन टीम कार्य नहीं करती है तथा वर्षा ही एक ऐसा कारक है जिससे कार्य में बाधा उत्पन्न। अब बताओ इस सवाल में बस इतनी काम की बात है, बीच वाली सब बेकार है, बस यूं पता लग गई पंद्रह आदमी सौ दिन में कर सकते, यही तो बात है बस। अब इतना औरों की बराबरी तो रह गया सवाल, देखो नाप लो चाहे ऐसे, इतना ही इतना ही बैठेगा। यद्यपि इक्यावनवें दिन पांच दिनों की वर्षा के बाद इक्यावनवें दिन यानी पांच दिन तो बारिश पड़ ली शुरू के पचास दिन में ही, चलो सही है, तो पांच अतिरिक्त व्यक्ति लगाता है। तो बच्चों पंद्रह आदमियों ने, पंद्रह आदमियों ने काम कितने दिन किया, बस मुझे ये बता दो। पंद्रह आदमियों ने काम पैंतालीस ही दिन किया, क्योंकि इक्यावनवें दिन तो उसने बदलाव शुरू कर दिए। और बच्चों पचास दिन तक तो पंद्रह आदमी ने किया, लेकिन उन पचास दिन में पांच दिन तो बारिश हो गई थी कि नहीं, खुद कह रहा है। इक्यावनवें दिन में पांच दिन की बारिश के बाद उसने पांच आदमी अतिरिक्त लगाए। तो बच्चों यहां तक इसका मतलब पांच दिन बारिश पड़ चुकी है पचास दिन तक। तो पंद्रह आदमी जो उसने लगाए हैं ना, तो उन्होंने काम सिर्फ पैंतालीस ही दिन किया है, सिर्फ पैंतालीस दिन। तो अगर वही आदमी काम करते रहते, तो पंद्रह आदमी ही अगर काम करते रहते तो बच्चों पचपन दिन में ये काम कर सकते थे। और बताओ इनको पचपन दिन लगेंगे, क्यों? क्योंकि इन्होंने अभी पैंतालीस ही दिन किया है कि नहीं, बताओ आप खुद। तो बच्चों अगर इन्होंने पैंतालीस दिन किया है और ये सौ दिन में पूरा निर्माण कर सकते हैं, तो पैंतालीस इन्होंने कर लिया है, तो अभी तो पचपन दिन और लगते अगर इन पंद्रह से ही काम कराया जाता। तो ये आदमी तो निचोड़ निकल के आया कि ये आदमी पचपन दिन में इस काम को कर सकते थे। लेकिन हुआ क्या, अब बच्चों आदमी लगा दिए उसने बीस, आदमी कर दिए बीस, तथा काम को निर्धारित समय सीमा से पहले ही समाप्त कर लिया जाता है, पहले ही समाप्त कर लिया जाता है यदि निर्माण का कुल इतने दिन में पूरा हुआ हो। अगर बच्चों मैं इसी काम को बीस आदमियों से कराऊं तो पहले देखता हूं अगर ये बीस ही आदमी इस काम को करें तो कितने दिन में कर देंगे। पंद्रह आदमी पचपन, उसने अंदाजे से लगाए पांच आदमी और बढ़ा देता हूं क्योंकि दिन मेरे पास नहीं बच रहे, तो उसने बीस दिन में बीस आदमी लगा दिए, पंद्रह और पांच बीस। तो उसे क्या पता है सौ में ही होगा एग्जैक्ट, बाद में बता रहा कि बारिश वारिश भी पड़ेगी, कोई बात ना, काम टाइम पे होना चाहिए। तो इसलिए उसने पांच आदमी एक्स्ट्रा बढ़ाए। और मैंने देखा कि पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पचपन तिया एक सौ पैंसठ, काम कितने दिन में पूरा हुआ? तो मैंने देखा बच्चों इनको कितने दिन और लगेंगे, चार चौके सोलह और भैया चार इकतालीस पॉइंट दो पांच दिन लगेंगे कि नहीं लगेंगे बताओ। यानी पचपन दिन के बाद, पचपन दिन के बाद, वो सॉरी कितने दिन काम हो गया था शुरू में, पचास दिन, पचास दिन के बाद, पचास दिन के बाद इन लोगों को इतने दिन लगता है, इतने दिन लगते इकतालीस पॉइंट दो पांच और। तो इसका मतलब काम तो इक्यानवे पॉइंट दो पांच दिन में ही, दिन में ही पूरा हो जाना चाहिए, पूरा हो जाना चाहिए था, हो जाना चाहिए था, क्योंकि ये 50 दिन बाद ही तो लगे हैं, तो 50 दिन के बाद इतने दिन में और काम हो जाना चाहिए था, अर्थात 50 प्लस 50 प्लस इकतालीस पॉइंट दो पांच, इक्यानवे पॉइंट दो पांच दिन में काम खत्म हो जाना चाहिए था। लेकिन बच्चों काम कितने दिन में खत्म हुआ? छियानवे पॉइंट दो पांच दिन में। बताओ काम पूरा होने में तो इतने दिन लगे ना, तो कितने दिन एक्स्ट्रा लगे, फालतू के क्यों लगे ये? पांच दिन काम और नहीं हुआ, इसका मतलब पांच दिन बारिश और पड़ गई। अगर बारिश नहीं पड़ती तो काम समाप्ति के दिन सिर्फ यही होते, लेकिन हुए क्या एक्चुअल में? वो कह रहा काम तो इतने दिन में खत्म हुआ, तो इसका मतलब पांच दिन बीच में बारिश ने और खराब किए हैं। यही तो पूछा है कि भाई तो इतने दिन में पूरा हुआ, तो बताइए पचासवें दिन के बाद कितने दिन बारिश और पड़ी, यानी पांच दिन काम और नहीं हुआ। इसका मतलब पांच दिन बारिश और रही होगी। और बच्चों ये रहा आपका उत्तर, पांच दिन बारिश और भी रही थी। बहुत बढ़िया बच्चों, सवाल में बस थोड़ी सी जान थी और कुछ नहीं था, थोड़ा सोचने पे मजबूर कर रहा था और कुछ भी नहीं था सवाल में। और बस खत्म कर लेता हूं बच्चों इस चैप्टर को। अठारहवां, अठारहवां सवाल ये देखो, एक ठेकेदार, ये क्वेश्चन है, एक ठेकेदार ने 22 दिन में एक सड़क परियोजना पूरे करने का ठेका लिया और 90 आदमियों को काम पर लगाया। बहुत बढ़िया, अंदाजन 9 दिन के बाद 30 और आदमी काम पर लगा दिए, बहुत बढ़िया, और काम निर्धारित समय से एक दिन पहले ही खत्म हो लिया, पूरा हो गया। अगर 30 आदमियों को वो काम पर न लगाया होता तो काम निर्धारित समय से कितने दिन बाद पूरा होता? ऐसा सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है। चलो दो ही चीज है बस पूरे सवाल में, एक आदमी है और एक दिन है, इतना सा कर देंगे इस सवाल है। देखो आदमी और दिन, बस शुरू में ही सोच ले करो, रखने से पहले जिसने सोच लिया, दिमाग लगा लिया, करने में दिमाग नहीं लगाना, फिर रखने से पहले दिमाग लगाना है। 22 दिन में एक सड़क परियोजना पूरी करने का ठेका लिया था, 90 आदमियों को काम पर लगाया, 90 आदमी तो लगे काम पे, कोई दिक्कत नहीं है, 90 तो लगे, लेकिन बच्चों 9 दिन बाद, 9 दिन के बाद 30 और व्यक्ति काम पर आए हैं, तो इसका मतलब है कि 9 दिन बाद, तो यानी ये 22 दिन में करना था, 9 दिन काम इन्होंने कर लिया, तो बच्चों कितने, 13 दिन। तो 90 आदमियों पे ये काम 13 दिन में होता कि नहीं होता, ये बता दो बस मुझे।
फिर से समझो, नब्बे आदमियों को बाईस दिन में करना था, बाईस दिन में, नौ दिन के बाद कुछ गड़बड़ हुई, तो इसका मतलब नौ दिन तो इन्होंने ही किया, नब्बे आदमियों ने नौ दिन किया है, जो कर लिया उसको छोड़ो, जब भी बाद आएगा उसको छोड़ो, जो बाकी है उस पर फोकस करो। बाईस दिन में कर सकते हैं, नौ दिन कर लिया तो बचा कितने दिन का काम, तेरह दिन का। ये तेरह ऐसे आया है, तो नब्बे आदमियों के लिए ये काम तेरह दिन का बाकी था। अब कर पाते या नहीं वो नहीं पता, उसने सोचा कि नहीं कर पाएंगे, तो उसने अपने अंदाजे से गड़बड़ करी खुद। क्या कह रहा है, तीस आदमी और बढ़ा दिए काम पे, काम पे कर दिए एक सौ बीस आदमी, एक सौ बीस आदमी। तो एक सौ बीस आदमियों ने ये काम निर्धारित समय से एक दिन पहले, तो वो तो मैं देखूंगा कि एक सौ बीस आदमी इस काम को कितने दिन में कर देंगे, बचे काम को। तो बच्चों मैं देखता हूं तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तो क्या रहा, आ, कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या, आ, तीस आदमी और काम पर लगा दिए, तो नब्बे आदमी तेरह दिन में और एक सौ बीस, सॉरी मैं ही गलती कर रहा हूं, देखो एक सौ बीस आदमी, यहां से ही उठाऊंगा सवाल को, एक सौ बीस आदमी इस काम को एक दिन पहले, नब्बे आदमी पे का काम तो तेरह दिन का बाकी था बच्चों, तेरह दिन में ये कर ही लेते, ठीक है, लेकिन एक सौ बीस आदमियों पे को जब काम पे लगाया तो काम निर्धारित समय से, तो निर्धारित समय में तेरह दिन बाकी थे, तो एक दिन पहले हो गया, अर्थात एक सौ बीस आदमियों ने यह काम बारह दिन में करा। करा कि नहीं खुद बताओ कि भाई यहां से यानी नौ दिन बाद जब ये एक सौ बीस आदमी इसने कर दिए तो बच्चों दिन रह रहे थे तेरह, लेकिन ये एक दिन पहले ही काम को निपटा गए, तेरह में से भी एक कम लिया इन्होंने, अर्थात एक सौ बीस आदमियों ने बारह दिन में ही काम खत्म कर दिया। एक सौ बीस आदमी ने बारह दिन में ही काम खत्म कर दिया। अब जो कह रहा है ये तीस आदमी एक्स्ट्रा ना लगाता, अर्थात नब्बे को ही रखे रखता, तो काम कै दिन बाद खत्म होता। तो नब्बे आदमी में जो देख लूं, जब एक सौ बीस ने बारह दिन में खत्म कर सकते हैं तो नब्बे आदमी इसे कितने दिन में खत्म कर सकते थे। तो बच्चों मैंने देखा तीन तिया तीन चौका और तीन चौका, यानी नब्बे आदमियों को लगते सोलह दिन लगते, और दिन बच रहे थे नब्बे वालों के पास तेरह। बच्चों करना था तेरह में, लेकिन लगते इनको सोलह दिन चाहिए, इनके पास दिन थे तेरह, अगर ये आदमी ना लगाता, नब्बे से ही करवाता तो इनको सोलह दिन लगते, तेरह नहीं सोलह लगते। तो काम निर्धारित समय से तीन दिन बाद होता जाके, क्योंकि दिन बच रहे थे तेरह और काम होता नब्बे आदमियों से सोलह दिन में। तो इसका मतलब तीन दिन एक्स्ट्रा लगते, यही पूछा है उसने, कितने दिन एक्स्ट्रा लगते, यही बात है।
ये तो निर्धारित था कि 90 को 90 आदमियों से 13 दिन में चाहिए, पर हुआ नहीं। 120 इसलिए तो बढ़ाए उसने कि टाइम पे हो, पर उनने एक दिन पहले ही कर दिया, तो 120 ने 12 में ही कर दिया। नहीं लगाता अर्थात 90 से ही करवाता तो 12 की जगह उन्हें 16 दिन लगते। और बच्चों दिन थे उनके पास 13, निर्धारित समय में करने के लिए 13 दिन बचे थे, लेकिन हुआ 16 दिन में, तो निर्धारित समय से जाके 3 दिन बाद खत्म होता। यही इस सवाल का आंसर है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। और आज का लास्ट सवाल, आज का लास्ट सवाल बच्चों ये लीजिए, आज का लास्ट सवाल है बालकों, और ये चैप्टर पूरी तरह से क्लोज, ये चैप्टर पूरी तरह से क्लोज। आज के बाद वर्क एंड टाइम शुरू करेंगे कल। प्रीवियस ईयर में वर्क एंड टाइम और इसके एक साथ मिला के लाऊँगा यूपीएसआई, ठीक है, मिक्स दूँगा। यदि 8 घंटे प्रतिदिन काम करते हुए 15 आदमी, इस बार भी आपने प्रीवियस ईयर आंसर की नहीं दिया, हाँ ये नहीं दिया, जबकि मुझे याद रखना चाहिए था कि वो आंसर की देनी थी। कोई बात नहीं बच्चों, इस बार भी भूल हुई, करते हैं उसमें। इन सवालों को ना बच्चों, ये कुछ ना जो लास्ट के 3-4 सवाल हैं कुछ ज्यादा सोचने के हैं, इनको आप वीडियो को दोबारा से वहाँ से देखना और एक बार खुद दिमाग लगाना पहले, तब मेरी बात सुनना, तो ज्यादा अच्छा समझ पाओगे, क्योंकि इनमें दिमाग ज्यादा लगाना पड़ रहा है और फ्रेश माइंड से लगाना, निश्चित रूप से आप बहुत अच्छे से पकड़ पाओगे। और एक ही नस है उनकी, अगर एक नस वो आपके हाथ में आ गई तो आप बस यूँ समझ लो हर सवाल को धो दोगे, ठीक है, वो नस सही पकड़ना बस। यदि 8 घंटे प्रतिदिन काम करते हुए 15 आदमी एक काम को करने में 21 दिन लेते हैं, तो उसी काम को 6 घंटे प्रतिदिन करते हुए 21 औरतें कितने दिन में पूरा कर पाएँगी? बच्चों बहुत ही सिंपल सा सवाल है ये तो। आदमी, घंटे और दिन, बहुत सिंपल सा। बस यूँ कह रहा है कि 3 औरतें जितना काम करती है ना, 2 आदमी पर करवाते हैं उतना। तो मैं क्या करूँगा, औरतों को रखता ही नहीं हूँ पिक्चर में, ठीक है, आदमी से ही काम करवाता हूँ, औरतों से करवाता ही नहीं। चलो, तो क्योंकि हमने दो चीज से करवाना सीखा ही नहीं है, हम तो या तो आदमी रखते हैं, लड़के रखते हैं, या इस टाइप से सवाल को करते हैं। तो बच्चों पहली शर्त क्या कहती है, 15 आदमी, आदमी रखूँगा 8 घंटे और 21 दिन।
सही है। दूसरी शर्त क्या कहती है? उसी काम को छह घंटे में 21 औरतें, 21 नहीं रखना मेरे को, 21 नहीं रखना, औरतें नहीं रखनी, 21 औरतों को आदमी बना के रखना पड़ेगा। अब सीखो कैसे, 21 औरतों की जगह कितने आदमी रख सको? देखो तीन औरत, तीन औरत बराबर कितने आदमी? दो आदमी। ये बात समझ में आती है आपको? ये बोल रहा है अगर 21 औरत है तो बताओ 21 औरत है तो कितने गुनी औरत हो गई? सात गुनी। तो आदमी भी सात गुने ही माने जाएँगे, अर्थात 21 औरतों में 14 आदमी बनेंगे। 21 औरतों से जो काम कराना है उतना ही काम 14 आदमी कर सकते हैं। तो हमें 21 औरत नहीं रखनी, 14 आदमी रखने, क्योंकि हमने ऊपर आदमी का कॉलम बना लिया है। बस इतनी सी बात है। तो यहाँ जो 21 औरत आई हैं, बस आपने 14 कर दिया, सवाल खत्म है। और यही पूछा कितने दिन लगेंगे, उत्तर काम का कॉलम ही नहीं है, बस इतना एक्स्ट्रा है। बस ये 21 का 14 कैसे आया वो बात वहाँ से समझ लेना, ठीक है। अब तो काट पीट है बच्चों, ये बिल्कुल बच्चों वाला ही सवाल बन गया। सात दूनी सात तिया, और भैया ये तीन से दो बार, और चार ये रहा चार दूनी आठ, पंद्रह दूनी तीस दिन आपका उत्तर आ जाएगा बहुत ही आराम से। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, और निश्चित रूप से आज कुछ सवालों ने जरूर दिमाग लगवाया होगा, क्योंकि बच्चों अगर शॉर्ट करना है तो सवाल में दिमाग लगाना पड़ेगा, और लॉन्ग भी उसका कुछ होता नहीं है, कहीं और से समझोगे बिल्कुल नहीं आएगा समझ में, पर जो बातें बोली हैं उनको जरूर समझना, वीडियो से कोशिश करना, बिल्कुल हो जाएगा, बैक हटा हटा के, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं दी एंड करते हैं, और बच्चों 11 बजे से टेस्ट देना ना भूलें, और अभी रीजनिंग की क्लास और भी चलेगी आपकी, आज ना हिंदी या मूल विधि की भी नहीं है, और पॉलिटी तो मंडे से ही चलेगी, ठीक है। तो रीजनिंग और चलेगी बस आज।